प्रतिक्षा ने दिया मलहार का साथ रवी हुआ कीरती के दिये परिशान वहल हम बात कर रहे है कलस टीवी के पॉपुलर टीवी सीरियल धरम पतनी की आज के ट्रैक में हमने देखा कि रवी कीरती को होश मिलाने की कोशिश करता है और हमेशा उसके पास रहने का प्रॉमिस भी करता हुआ नजर आता है वहीं रवी कीरती को कुछ भी ना होने देने की बात कह रही होती है मलहार पुलिस को देख कर डर जाता है वहीं मलहार प्रतिक्षा से काड़ी चलाने की बात कह रहा होता है प्रतिक्षा कीरती के लिए परिशान होती हुई भी नजर आती है वहीं मल हुए और उसे होस्पिटल मेराद एंज मिरा बेंकटि कर दिरती को ओटी में लेकर जाता है वही मलहार जर्क से काप रहा होता है मलहार प्रतिक्षा से शराब ना पीने का वादा भी करता है। वही प्रतिक्षा से मलहार कारी चलानी की बात कहता है और खुट के ड्रिंक एंड ड्राइब की केस में फसनी की बात भी कहता हुआ नजर आता है वही मलहार प्रतिक्षा का साथ मांगता हुआ नजर आता है और शादी के फेरे उसे याद दिला रहा होता है मलहार प्रतिक्षा को उसकी मा के नाम से एमोशनल कर देता है वहीं प्रतिक्षा को उसकी मा की बाते याद आ रही होती है मलहार के कहने पर प्रतिक्षा ड्राइविंग करती है वहीं मलहार कार में छुप जाता है प्रतिक्षा मलहार को बचा भी लेती है वही रवी कीर्थी के साथ ओटी में जाता है रवी कीर्थी के बचने से खुश हो रहा होता है वहीं शन्नमाता रानी से सामने सवाल करती हुई भी नजर आती है वरहार अपने बचने से खुश हो जाता है वहीं सबी घरवाले हॉस्पिटल पहुँच जाते हैं रवी कीर्थी के साथ O.T. में होता है वही कीर्थी की मा कीर्थी की ऐसी हालत देख कर काफी ज्यादा एमोशनल हो जाती है प्रतिक्षा हंसा का खयार रखती हुई भी नजर आती वहीं प्रतिक हंसा की ओवरीडिंग का मजा खुडा रहा होता है प्रतिक डॉक्टर को लाने भी जाता है वहीं रवी से डॉक्टर बाहर जाने की बात कह देता है गुल्शन कल्प्रेक को जल से जल पकड़ कर ना छोड़ने की बात कहता है वही काव्या भी कीर्थी के लिए काफी ज्यादा परिशान होती है वेल अपकमिंग ट्राक में ये देखना दिल्चस्प होगा क्या खूद ना मिलने की बज़ा से चली जाएगी कीर्थी की जान आपका अपकमिंग ट्राक के बारे में क्या कुछ है कहना हमें कमेंट्स में जरूर बताएं टीवी शोस की अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें